Hello everyone, welcome to India's number one learning platform. क्या है बच्चों? iQuanta। तो स्वागत है सभी लोगों का ढेर सारा iQuanta पर। I am Tarun Tiwari. चलिए स्टार्ट करते हैं one of the most important topic from your examination point of view. क्या कर रहे हैं बच्चों? कहोगे हाँ सर सही में बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है इस टॉपिक से, प्लीज करवा दीजिए। तो तैयार हैं हम करवाने के लिए, बस आप लोग ध्यान से देखिए। फंडामेंटल राइट्स को बच्चों कवर कर रहे हैं। पार्ट वन में आपने अच्छे से देख लिया कि हमने इंट्रो पोर्शन देखा कि आपका क्या है, इंडिविजुअल राइट्स है, fundamental rights essential for the developments of the individuals, and it is borrowed from which country, कहां से लिया गया? यूएसए से लिया गया। And it is exist in which part of the constitution? Part third of the constitution, and follow the article from 12 to 35। ठीक है ना, जिसमें हम 12 and 35, 12 and 13 articles को देख लिए। क्या था आर्टिकल 12 में, क्या था बच्चों, क्या था आर्टिकल 12 में? था definition of the state, and article 13 में डेरोगेशन नहीं, डेरोगेटरी चीजें आपको नहीं करनी है, उसका अल्पीकरण नहीं करना है, उसको काटना पीटना नहीं है, जो आपको फंडामेंटल राइट्स दिया है एज it is रहना है। समय के साथ अगर कुछ बदलाव की जरूरत पड़े सही असली में तो कर देना, लेकिन अगर लगा कि भाई एकदम तानाशाही के तहत कोई काम कर रहे हो तो वो गलत है, वो क्या हो जाएगा, वाइड हो जाएगा। ठीक है ना। अब देखो जैसे आपको आप कहोगे सर तब कहा है राइट टू प्रॉपर्टी को हटा लिया, वो भी तो था हमारा, हटा दिए जन संपत्ति का अधिकार। तो भाई समय के साथ चीजें बदल गई। जब उस समय देश आजाद हुआ तब आपको दिया गया, अब आपको चलो ठीक है जमीन का अधिकार होना चाहिए, लेकिन फिर पता चला सब एकदम दबा के रखे हो सारा एकदम पूरा हड़प के सारी जमीन, ठीक है ना। तो जब हड़प के सारी जमीन रखे हो तो कहाँ से डेवलपमेंटल एक्टिविटीज होंगी? जिनके पास कम जमीनें हैं उन मर रहे हैं जमीनों के लिए, इतनी जमीन पे उनको इतना बड़ा परिवार कैसे पालेंगे? तो फिर नए नए रिफॉर्म्स लाने पड़े। तो फिर बाद में पता चला कि इसी तरीके से अगर सब एकदम राइट टू इक्वालिटी के तहत आपको राइट टू आपके राइट टू इक्वालिटी फ्रीडम इन सब के तहत फंडामेंटल राइट्स की तरह आपको पूरा फंडामेंटल राइट्स में आपको राइट टू प्रॉपर्टी दिए रहेंगे तो आप तो पूरे एकदम दबा के रखे रहोगे, सारी जमीन दोगे ही नहीं, और हमेशा रोज दरवाजा खटखटाओगे सुप्रीम कोर्ट का, क्योंकि भाई कहा गया है ना कुछ भी गड़बड़ सीधा निकल लो, प्रगति मैदान के बाद सीधा वहीं उतरो। अब प्रगति मैदान मेट्रो स्टेशन खत्म होकर अब सुप्रीम कोर्ट बन गया है। पहले लोग प्रगति मैदान उतरते थे, तब सुप्रीम कोर्ट मेट्रो उतरते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट उतर के सीधा दरवाजा, रोज सुबह सुबह तीन बजे नींद खराब करोगे जज साहब की, तो जज साहब बड़े बड़े केसेस में तीन बजे उठते हैं, आपके लिए थोड़ी नहीं उठेंगे, लेकिन उठेंगे।
सुनवाई करेंगे। तो ये चीजें हैं, इसको खींच के ले आए भैया, अब बहुत हो गया, राइट टू प्रॉपर्टी को खत्म करो, क्योंकि अब हमें जमीन की जरूरत है, एक लीगल राइट दे दो लोगों को, बाकी फंडामेंटल नहीं रहेगा। तो देखो चीजें ठीक हुई, समय के साथ बदलाव हुआ, लेकिन कुछ चीजें आप समय के साथ भी, अब ऐसा नहीं ऐसा समय आ जाए कि कुछ दिन बाद आपकी लाइफ टू लिबर्टी खींच ली जाए, राइट टू फ्रीडम खींच लिया जाए ना, ये सब नहीं कर सकते। कितना भी समय अच्छा बुरा आ जाए, राइट टू लिबर्टी आपको जीने का अधिकार है हर एक क्षेत्र में, हर एक समय, चाहे बमबारी भी हो, रसिया भी हमला कर दे या अमेरिका हमला कर दे, तब भी राइट टू लिबर्टी है आपके पास, उसको कोई छीन नहीं सकता, ठीक है ना। तो ये सब सारी चीजें, तो अगर आप इस तरीके से कोई काम करोगे तो आर्टिकल 13 के अंतर्गत क्या हो जाएगा, वाइड हो जाएगा। तो 12-13 को हमने कवर कर लिया। अब एक एक करके हम लोग देखते हैं जो आपकी क्या है फंडामेंटल राइट्स। तो पहला जो हमारा फंडामेंटल राइट्स है वो है राइट टू इक्वालिटी, समानता का अधिकार, बराबरी का अधिकार, यानी सबको बराबरी का अधिकार अपने देश में, चाहे कोई छोटा हो चाहे बड़ा हो, चाहे धनी हो चाहे गरीब हो, चाहे अमीर हो, चाहे लूला हो चाहे लंगड़ा हो, चाहे एक छलांग में पार कर दे कुछ भी कूद के, तो ये मैटर नहीं करता। सब every section of the society, every section of the country, सब क्या है, कानून के सामने सब बराबर है, ठीक है ना। कानून के सामने सब, कानून की नजर में सब क्या है, बराबर है। और ये बात आती है आर्टिकल 14 में। इक्वालिटी की बात तो पूरा करता है आर्टिकल 14 टू 18, ये भी आपके एग्जाम में पूछ लेंगे। पहला तो पूछ लेंगे कि भैया फंडामेंटल राइट्स किसके किसके बीच आता है, 12 टू 35, ये पूरा फंडामेंटल राइट्स कवर कर लेगा। अब इसी में ही राइट टू इक्वालिटी, समानता का अधिकार की जो आर्टिकल्स दिए गए हैं वो किस किस के बीच आते हैं, तो 14 टू 18 के बीच, ठीक है ना। 14 से 18 के बीच जितने आर्टिकल्स हैं ये किसकी बात कर रहे हैं, आपके राइट टू इक्वालिटी की। तो जिसमें आर्टिकल 14 में दिया गया इक्वालिटी बिफोर लॉ, यानी कि कानून की नजर में सब लोग बराबर हैं, ठीक है ना, चाहे वो छोटा हो चाहे बड़ा हो। आर्टिकल 15 में क्या बातें दी गई हैं? आर्टिकल 15 में कहा गया है कि provision of discrimination on the ground of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ, यानी किसी के साथ आप भेदभाव नहीं कर सकते, डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते, ना तो उसके रिलीजन के आधार पे, ना तो आप ये कह सकते हो कि भैया तुम्हारा धर्म ऐसा है तुम्हारे साथ ना बैठो उठो, हमसे तुमसे कोई लेना देना नहीं है, तुम दूसरे बिरादर दूसरे धर्म के हमसे पास मत आओ, ना तो रेस के पास, ना तो रेस पे, उसके रेस के आधार पे।
किस मूल जात का है, मूल धर्म का है, किस जनजाति का है, किस रेस का है। ना तो धर्म, ना तो रेस, ना तो कास्ट, जात के आधार पर आप भी किसी के साथ डिस्क्रिमिनेट नहीं कर सकते। सबको अभी जो डेफिनेशन ऑफ द स्टेट दिया गया उनको, चाहे कोई इंडिविजुअल चाहे कोई डिपार्टमेंट, सेंटर से लेके आपके ग्राउंड लेवल तक, किसी को यह अधिकार नहीं है कि किसी के रेस के साथ, किसी के रिलीजन के साथ, किसी की कास्ट के साथ या sex, sex means the gender, लिंग, ना तो फीमेल ना तो मेल, सबको बराबर की तरह आपको ट्रीट करना है, किसी के साथ डिस्क्रिमिनेट नहीं करना है, और ना ही उसके जन्म स्थान के आधार पे, यानी प्लेस ऑफ बर्थ के आधार पे कि भैया तुम नॉर्थ ईस्ट वाले हो, दूर हटो। तुम देखते नहीं नॉर्थ ईस्ट वालों को लोग क्या बोलते हैं, चाइनीज है। अरे यार कि ब्रीड्स अलग है, सारी चीजें हमारे लोग हैं, इतनी बड़ा आप उनके साथ दुर्व्यवहार करोगे। चाइनीज चाइनीज कहोगे तो क्या तुमको बोलेंगे कि हरियाणा वाले, दिल्ली वाले और गुड़गांव वाले हमारे भाई भाई हैं। जब आप उनको चाइनीज चाइनीज करोगे तो मन में उनके खटास तो पैदा ही होगी, तब वो चाइनीज को अपना भाई मानेंगे। <laughs> जब आप किसी को बार बार मारोगे, लतियाओगे, हटाओगे, हटो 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 हटो, तुम्हारे बीच के नहीं हो, और जिसको बार बार कह रहे हो तुम चाइनीज हो, चाइनीज हो, चाइनीज हो, चाइनीज हो, चाइना वाले कहेंगे आओ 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 हमारे पास आओ, तो जहां उसको प्यार और प्रेम मिलेगा वहीं तो जाएगा, कि तुम बार बार लात मारोगे तब भी तुम्हारे पास आएगा। तो ये चीजें नहीं होनी चाहिए, नॉनसेंस वाली हरकतें हैं, मूर्खों वाली हरकतें हैं। और जब वही चाइनीज यानी नॉर्थ ईस्ट का कोई व्यक्ति गोल्ड मेडल लाएगा, ओलंपिक लाएगा, तो उसको गले लगा लोगे, pride of India, proud of you, तब कहा भैया ये तो दोगलापंथी हुआ ना भाई साहब, ये नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। पूरे टेरिटरी में, पूरे जहां से पूरा जहां तक अपनी आपकी टेरिटरी बाउंड्री आती है, इवन आपका यहां पर भी, यहां पर भी तो लोग बसे हुए हैं, यहां पर भी तो लोग बसे हुए हैं, लक्षद्वीप एंड अंडमान निकोबार आइलैंड पे, ये भी तो हमारा ही पार्ट है। यहां पर भी तो लोगों हैं, दस लाख पांच लाख लोग भरे पड़े हैं, इनको तो तुम बोलोगे दूसरे आइलैंड, आइलैंड <laughs> आइलैंड आपका है, यूटी सही है, तो आप कहोगे तो भैया दूसरे लोग हैं, एलियंस हैं, they are aliens for you. अभी जीत जाएंगे ही के लोग, मेडल जीत जाएंगे, कहीं बढ़िया क्रिकेट में आईपीएल छक्का चौका मारेंगे, वाह देश का नाम रोशन कर दिया। ये चीजें नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। जब आपके लिए अच्छा करें तो भैया वाह वाह, जब बुरा करें तो बुरा, ये गलत बात है। तो हमें सबको एक मानना चाहिए, यही तो कॉन्स्टिट्यूशन हमारे बताता है, यही तो आपसे एक्सपेक्ट करता है। अगर आप ये सब फॉलो करते तो you are the real citizen of the country, सच्चे देशभक्त तब आप हो। <laughs> बाकी आजकल देशभक्ति की डेफिनेशन बदल गई है। अगर आप अपनी बातों को राइट टू एक्सप्रेशन अभी आएगा ना, आपका fundamental right, right to expression, आप अपनी बातों को कहने के लिए पूरी तरीके से स्वतंत्र है, आप क्रिटिसाइज करने के लिए पूरी तरीके से स्वतंत्र है अगर कोई गलत कर रहा हो। लेकिन आज के समय अगर आप क्रिटिसाइज करते हैं तो आप देशद्रोही, <laughs> एंटी नेशनल। <coughs> खैर कोई बात नहीं, तो आर्टिकल 15 क्या कहा बच्चों आपको कि किसी भी तरीके का डिस्क्रिमिनेशन नहीं, पूरी तरीके से प्रोहिबिट्स है, पूरी तरीके से निषेध है, नहीं कर सकते on the grounds of religion, race, caste, sex और प्लेस ऑफ बर्थ। बात क्लियर हो गई? चलिए अब जल्दी से देखते हैं आर्टिकल 16 में क्या कह रहा है। आर्टिकल 16 में कह रहा है equality of opportunity in public employment, यानी सबको बराबरी का दर्जा दिया जाएगा। इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी यानी जॉब, अगर गवर्नमेंट वैकेंसी निकालती है, कोई जॉब देती है, तो वहां पे ये नहीं रहेगा कि भैया तुम दूसरे रिलीजन को ये, ये वैकेंसी सिर्फ पंडितों के लिए है, क्षत्रियों के लिए है, नीचे वालों के लिए नहीं है। या कोई गवर्नमेंट ऐसी जॉब निकाल दे, अगर आपके क्या कहते हैं पावर में कोई मान लो लोअर कास्ट का आदमी बैठा हो, कहेगा पावर में वही आएगा जो लोअर कास्ट के लोग होंगे। कुछ गवर्नमेंट ऐसा करती है, थोड़ा बहुत पार्शियलिटी करती है, पावर में आती है, तो ये गलत है। सही क्या है? इक्वल अपॉर्चुनिटी टू ऑल, कोई छोटा बड़ा नहीं रहेगा पब्लिक एम्प्लॉयमेंट के केस में, ठीक है ना। आपको किसी भी तरीके से, चाहे रिलीजन चाहे रेस कास्ट, इसमें भी वही बातें की गई। यहां पे तो आपको डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर रहा है, यहां इक्वल अपॉर्चुनिटी सबको देनी है और किसी को भी इन सब चीजों के आधार, religion, caste, sex, place of birth, इन सब के आधार पर भेदभाव नहीं करना है, इक्वल अपॉर्चुनिटी टू ऑल। ठीक, चलिए आगे बढ़े। आर्टिकल 17 में क्या कहा गया, ठीक है ना, आर्टिकल 17 में क्या कहा गया? तो आर्टिकल 17 में कहा गया कि भैया सबसे पहला काम हम क्या करेंगे, कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वालों ने सोचा कि भैया एबॉलिशन ऑफ द अनटचेबिलिटी करेंगे। अरे भैया बात किसकी कर रहे हो, सब बराबर हैं, राइट टू इक्वालिटी की बात कर रहे हो, ऊंच नीच की बात नहीं हो रही है। और ये चीज सदियों से चलती आ रही है अनटचेबिलिटी हमारे देश में, वैदिक पीरियड से ही वर्णा सिस्टम आ गया, ब्राह्मणिज्म, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्राज, बांट दिए सबको। और जब बांट दिए तो इक्वालिटी फिर कहां रह गई? तो इक्वालिटी लाना है तो उसको खत्म करो। तो हमने सबसे पहले क्या सोचा, अब अनटचेबिलिटी को एबॉलिश करेंगे, यानी अब किसी भी प्रकार का छुआछूत, अनटचेबिलिटी नहीं दिखनी चाहिए। अगर कोई इस तरीके से काम करता है, अगर कोई अनटचेबिलिटी एक्ट करता है, तो वो क्या होगा, सजा का हक हकदार होगा, बहुत मार पड़ेगी। ठीक है, कानून बनाए गए, लॉज बनाए गए हैं। लेकिन अब यह सबसे बड़ी बात है कि अनटचेबिलिटी क्या है।
कहोगे सर कॉन्स्टिट्यूशन में बताया होगा व्हाट इज अनटचेबिलिटी। तो सबसे बड़ी बात है कि कॉन्स्टिट्यूशन में अनटचेबिलिटी को उसने मेंशन ही नहीं किया है। कॉन्स्टिट्यूशन ने अनटचेबिलिटी को मेंशन ही नहीं किया है। लेकिन अनटचेबिलिटी एक्ट जो है, अनटचेबिलिटी एक्ट जो है उसमें बताया गया है कि अनटचेबिलिटी यानी अस्पृश्यता यानी छुआछूत उसे कहेंगे जब आप किसी को उसके कास्ट के आधार पे उसको डोमिनेट करोगे, उसको क्रिटिसाइज करोगे, या आप अनटचेबिलिटी को क्या बोलोगे कि सही है, समाज के लिए बहुत बेहतर है, भाइयों और बहनों इन दलितों से, इन समाज के नीचे के तबकों से आपको दूर रहना चाहिए, ये हमारे समाज के पात्र नहीं है, तो आपको तुरंत खींच के ले जाया जाएगा मंच से <laughs> और आपको अच्छे से सेवा की जाएगी आपकी पुलिस थाने में। तो इस तरीके से आप हरकतें नहीं कर सकते, ठीक है ना। आप किसी को रेस्टोरेंट में, टेंपल में आप घुसने से नहीं मना कर सकते। अगर ये सब आप काम करेंगे तो क्या होगा, अनटचेबिलिटी के दायरे में आएगा। ठीक, तो साफ-साफ कहा गया कि आप अगर अनटचेबिलिटी तभी फेस की जाएगी, तभी उसको मानी जाएगी जब आप किसी को उसके कार्य के आधार पे, दो बात यहां पे की गई, ध्यान रखना, जब आप किसी को बोलोगे, कहोगे, कुछ कमेंट्स करोगे तो वो अनटचेबिलिटी में आ जाएगा। लेकिन अगर आपने कोई ऐसा काम किया जो सोसाइटी के लिए या उस पार्टिकुलर इंस्टीट्यूशन, कहीं आप गए हो, मंदिर में गए, चप शूज आप पहने पहने गए हो रिबोक का या रिबूक का, <laughs> आप आते हैं ना लोकल नाम, रिबॉक की जगह आपको रिबूक ले लोगे 500 में, 1000 रुपए में, और आपको असली रिबॉक वाला दिख गया, बढ़िया 4000 5000 का जूता। फिर आप क्या सोचोगे, यार असली वाला पहन लेते, लेके निकल लेते, कोई देख नहीं रहा है। तो आप जल्दी से जय श्री राम करके और शूज पहन के निकल लिए, अपना छोड़ दिए, दूसरे का पहन के निकल लिए, या निकलने वाले ही थे तभी तक क्या हो गया, नजर पड़ गई किसी की, या जिसका शूज था उसी की नजर पड़ गई। अब आपको दे धनाधन दे धनाधन पूरा क्या कर दिया गया, हाथ साफ कर दिया, बहुत मार खाए आप। फिर आप क्या करोगे, जाके एफआईआर या आप कहोगे हम इसके खिलाफ क्या करेंगे, I will take action against that person. और आपने बोला कि हमारे साथ अनटचेबिलिटी के तहत बहुत बड़ा गलत काम हो गया, यानी मैं दलित था, I was the belongs to lower section, that's why उन सबने मिलके हमको मारा। लेकिन फिर बाद में पता चला कि आप क्या कर रहे थे, वहां पे एक गलत काम कर रहे थे, आप शूज यानी जूते की चोरी कर रहे थे। तो वहां पे आपको क्यों मारा गया? वहां पे आपसे नहीं पीछा पूछा गया कि भैया आप किस रिलीजन से बिलोंग करते हैं, वहां पे आपके कार्य के आधार पे आपको मारा गया। तो इसके अकॉर्डिंग आप एफआईआर नहीं कर सकते क्योंकि आप यहां पे झूठ बोल रहे हो। तो इसके अकॉर्डिंग क्या होगा, तो अगर कह दिया जाए फिर आइंदा तुम यहां पे मंदिर में नहीं आना, तो फिर आप कहोगे हमें मंदिर में घुसने से मना किया गया। अरे यार, तुम्हारे कार के आधार पर मना किया गया, ना कि तुम्हारे कास्ट के आधार पे किया गया। ठीक, तो ये सब चीजें भी इसमें मेंशन की गई है। Okay, and the last article of the right to equality is article 18, and article 18 consist of abolition of the titles. ये भी सबसे ज्यादा जरूरी था। जब आप इक्वालिटी की बात कर रहे हो तो एबोलिशन ऑफ द टाइटल्स तो रहेगा ही। क्यों? क्या आप, आप शुरू से देखते आ रहे हो कि पहले महाराजा अधिराज, श्री श्री महामंडलेश्वर महाराज, ये सब पहले हुआ करते, सबको टाइटल्स दे दिया जाता था, राजा राजकुमार सारी चीजें। तो आप खुद सोचोगे अगर ये सोसाइटी में है आपके सामने, तो आपके सामने आएंगे तो अपने आप को बड़ा फील कराएंगे कि नहीं? तो जब बड़ा फील कराएंगे तो आप अपने आप को छोटा महसूस करोगे, और छोटा करोगे तो ऑब्वियस सी बात है राइट टू इक्वालिटी कहां रही? तो राइट टू इक्वालिटी को अगर एग्जिस्ट करना है रियल में, तो ये भी आपको सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट था कि एबॉलिशन ऑफ द टाइटल्स को हम क्या करेंगे, टाइटल्स को एबॉलिश करेंगे, यानी सब लोग क्या हैं, इक्वल हैं। लेकिन उसके साथ साथ ये भी कह दिया गया टाइटल्स भी बहुत तरीके के होते हैं, सारे टाइटल्स आपके एबॉलिश हो जाएंगे except academics and military titles. ये एग्जिस्ट करेगा, ये आप अपने नाम के साथ लगा सकते हो, doctor, engineer, brigadier, colonel, lieutenant, ये सब आप अपने नाम के साथ रख सकते हो। अब कहोगे सर ये क्यों, जब सब कुछ हटा दिया गया तो फिर इसकी क्या जरूरत थी? जरूरत है, क्योंकि दीज टाइटल्स जो आप अपने नाम के साथ लगा रहे हो, ब्रिगेडियर लगा रहे हो या लेफ्टिनेंट, डॉक्टर या एडवोकेट, ये सब लगा रहे हो, ये आपने अपनी मेहनत से इसको अचीव किया है। दैट्स वाई ये आपको छूट दी गई है कि ये सब लगा। पहले तो ऐसे दे दिया जाता था खुशी में, वाह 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 वाह, लीजिए आपको आज से हम राजा बनाते हैं। आपको पहले आप पढ़ोगे, मेंशन करो लेटर मुगल पीरियड से आप शुरू एंशिएंट, फ्रॉम एंशिएंट टू आज तक आपके जो हिस्ट्री भी देखोगे, सबको ऐसे ही खुश करने के लिए टाइटल्स दे दिए जाते थे, तो अपनी मेहनत से थोड़ी ना गेन करते थे। यहाँ पे क्या है, आपकी मेहनत से।
ठीक, तो these are the important articles under the right to equality and it covers from 14 to 18 articles. ये भी आपके एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, right to equality under which articles, तो 14 टू 18, और पूरा fundamental rights under which article 12 to 35। ठीक, आगे देखते हैं right to freedom. After the right to equality क्या आता है हमारा right to freedom, and it covers under 19 to 22। ठीक, इसमें क्या क्या आता है देख लेते हैं जल्दी जल्दी। आर्टिकल 19, इसमें क्या बात की गई है आपसे मोस्टली यही पूछेंगे किस आर्टिकल में कौन सी चीज मेंशन है, ठीक है ना, आपसे इतना डीप में नहीं जाएंगे, चलो भैया सारी चीज अंदर की बताओ। ठीक, तो article 19 freedom of speech, expression and movement, ठीक है ना, right to freedom of speech, expression and movement, यानी आपको कुछ भी बोलने की आजादी है, अपनी बात कहने की आजादी, कुछ भी बोलने का आजादी ऐसी नहीं है, हर चीज में एक्सेप्शन दिए हैं, ठीक है ना, एक्सेप्शंस वगैरह के क्वेश्चंस नहीं आते, that's why यहाँ पे हम मेंशन नहीं कर रहे हैं, नहीं चर्चा कर रहे हैं। फिर और भी कई सारे एग्जाम्स की प्रिपरेशन होगी बड़े के, तो उसमें सारी बातें बताएंगे। तो हर एक चीज में आपके एक्सेप्शंस हैं। तो यहाँ पे आपको freedom of speech, expression and movement की अगर दे दी गई है आपको छूट पूरी तरीके से, you are free to move और reside any parts of the country. देश में कहीं पर भी आप जाओ, घूमो फिरो, बस जाओ, पैसे हैं, प्लॉट ले लो, पहाड़ों पे जगह जमीन ले लो। आप देखोगे पहाड़ों पे चले जाओगे, नीलकंठ पर्वत पे ऊपर चले जाओगे, वहां पर भी रामदेव बाबा ने पूरा पूरा पहाड़ी पहाड़ ले लिया है। तो पावर है, पैसा है, तो आपके पास पूरा पावर है हर चीज का, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है। गवर्नमेंट की पॉलिसीज को अच्छा है तो उसको अच्छा बोलो, बुरा है तो क्रिटिसाइज करो। Right to freedom of assembly है, अगर आप गवर्नमेंट के या किसी के खिलाफ हैं तो आप असेंबली क्रिएट कर सकते हैं, एसोसिएशन बना सकते हैं, मेंबर्स क्रिएट कर सकते हैं, क्लब बना सकते हैं। तो ये सब आपको पूरी तरीके से फ्रीडम दिया गया है अंडर आर्टिकल 19। इसमें भी आपके टोटल छह तरीके के फ्रीडम्स दी है, ज्यादा कुछ मत जान। इसमें आपको अगर पूछ लें अंडर आर्टिकल 19 में आपको कितने तरीके की फ्रीडम दी गई है, तो ये भी ध्यान रखना छह तरीके की फ्रीडम दी गई है। वही right to freedom of speech, expression, फिर आपका right to movement, right to reside, right to profession, you are free. आप किसी भी तरीके से प्रोफेशन करने के लिए पूरी तरीके से क्या हो, फ्री हो। लेकिन वही एक्सेप्शन में आपके दे दिया गया, भैया कोई ऐसा प्रोफेशन ना करना कि आपके सोसाइटी को या कंट्री को उससे नुकसान हो। प्रोफेशन आपको दे दी गई पावर, जाओ आप कोई भी काम कर सकते हो। तो पता चला कि गए यहां पे सिकंदरपुर मेट्रो स्टेशन के बाद बम बनाने की दुकान खोल लिए, <laughs> तो इससे क्या होगा, सोसाइटी के लिए दिक्कत है, लोगों के लिए दिक्कत है और कंट्री के लिए दिक्कत है। तो कोई ऐसा ऑब्जेक्शनेबल आप काम नहीं करोगे किसी भी फ्रीडम में जो, जो आपको कॉन्स्टिट्यूशन के द्वारा दी गई। ओके, आर्टिकल 19 हो गया। 20 में क्या बात की गई, आर्टिकल 20 अक्सर पूछता है, protection from conviction for offences, यानी आपको पूरी तरीके से प्रोटेक्शन मिलेगा, पूरी तरीके से आपकी रक्षा की जाएगी अगर आपको किसी अपराध के लिए, ऑफेंसेस के लिए आपको कन्विक्ट कर लिया गया, गिरफ्तार कर लिया गया है, कन्विक्शन में जेल में रख दिया गया है, तो ये भी आपको कॉन्स्टिट्यूशन आपकी प्रोटेक्शन करेगा। जबरदस्ती कोई ले जाके आपको जेल में नहीं रख सकता, और रख भी दिया तो आपको 24 आवर्स के अंदर उसको क्या करना पड़ेगा, in the front of magistrate पेश करना पड़ेगा। इसमें भी कई छोटी-छोटी बातें हैं, खैर उतना आपके लिए काम की बात नहीं है कि आपको किसी एक पन-, आपके सजा के लिए आपको किसी एक, अगर आपने कोई वो काम किया है, कोई जुर्म कर दिया है, कोई ऑफेंस कर दिया है, तो एक, एक सजा के लिए सिर्फ एक जुर्म के लिए एक ही सजा मिलेगी। अब आप ऐसा नहीं है कि आज आपने कोई गलत काम किया, किसी को मार दिया, 2 साल की सजा हुई, फिर पुलिस आई दो, दो दिन बाद आपको फिर लेके चलो फिर 2 साल के लिए, तो नहीं, एक जुर्म के लिए, एक ऑफेंस के लिए एक बार ही सजा। तो उसको एक, उसको कहेंगे क्या, no double jeopardy. It is a constitutional term, no double jeopardy, no self incrimination. यानी कि आप अक्सर देखते होंगे कि जब आपको क्या कहते हैं, जब आप जाएंगे आपको थाने में पुलिस लेके जाती है तो जबरदस्ती देखो आपसे क्या करवाएगी, आप कहो कि मैंने कत्ल किया है, आप कहो कि हाँ मैंने इसको मारा है, लिखो बयान लिखो, जबरदस्ती बयान लिखाते हैं ना, मार के थर्ड डिग्री टॉर्चर बड़ी थी, कबूल कर कबूल कर कबूल कर, तो बेचारा जबरदस्ती भी कबूल कर देता, क्या करे भाई, उसकी भी जान कीमत है, उसको धमकी भी दी जाएगी तुम्हारे परिवार वालों को मार देंगे, जल्दी कबूल करो, तो वो जबरदस्ती लिख देता है। लेकिन वही चीज उसका जब वो वहां पे जाएगा, कोर्ट में जाएगा, तो जज उससे क्या पूछेगा, जब पुलिस देगी देखिए सर इसने बोल दिया है कि हमने ये जुर्म किया है, तो उससे भी पूछा जाएगा क्या तुम सही में जो यहां पे बयान दिए हो क्या सही है, तो कहेगा नहीं सर जबरदस्ती मार के ले लिए। तो ये क्या होगा, अगर उसके अंदर उतनी पावर है, तो इसलिए वहां कंफर्मेशन भी पूछता पुलिस, तो वहां की थाने की बयान जो होगी पुलिस की वो मान्य नहीं होती है, आप किसी से सेल्फ इंक्रिमिनेशन नहीं कर सकते। तो ये सब सारी चीजें आपकी इसमें है। Protection for conviction for offences under which article, article 20 of the constitution. At least कम से कम किसमें क्या चीजें दी हैं ये आपको जानना जरूरी है, क्योंकि अभी जो आपका एग्जाम का जो लेवल है उसमें आपसे सिर्फ फैक्चुअल बेसिस ही है, ज्यादा डीप जाने वाले हैं नहीं, ठीक है ना। यही आपसे एक्सपेक्टेशन करते हैं, क्योंकि इलेवेंथ क्लास में आप देखे होंगे, इलेवेंथ क्लास की जो आपकी पॉलिटी की बुक थी तो उसमें वो सारी चीजें हैं।
अब उन्होंने साफ बोला भाई ट्वेल्थ तक ही हमारा के मेन जो एजेंडा है, मेन जो एम है आपके क्वेश्चन का, एमसीक्यू का, एनसीईआरटी को ही हम पूरा कवर कर रहे हैं। तो ये सब सारी चीजें आपके एनसीईआरटी में थी इलेवेंथ क्लास में, और ट्वेल्थ तक, इसीलिए ट्वेल्थ का सिलेबस इसीलिए ट्वेल्थ तक रखा भी गया है कि आप eight to twelve, six to twelve अच्छे से कर चुके हैं कि नहीं करे हैं। फिर आ गया आपका article 21, right to life and personal liberty, one of the most important. ये तो कभी आपका हट ही नहीं सकता, हमेशा आपके साथ है, चाहे आपका इंटर वॉर हो जाए, चाहे कोई इमरजेंसी आ जाए, ये आर्टिकल आपके साथ रहने वाला, right to life and personal liberty, यानी आपको जीने का अधिकार है, स्वतंत्रता का अधिकार है। ठीक। फिर उसके बाद आर्टिकल 22 में क्या बात की गई है, protection against arrest and detention, यानी आपको अगर पुलिस अरेस्ट कर ली है, डिटेन कर ली है, तो उसके भी खिलाफ आपको क्या मिलेगा, प्रोटेक्शन मिलेगा। ठीक। तो इसमें वही बातें की गई हैं कि अगर आपको अरेस्ट कर लिया गया है तो आपको एक एडवोकेट मिलेगा, वकील मिलेगा, आपको अपनी बातें रखने का पूरा अधिकार मिलेगा। तो सारी जिसमें इसमें आपके क्या है, सारे मेंशन से प्रोविजंस, ये सब बातें की गई हैं। आर्टिकल 23, अब एक नई चीज आ रही है बच्चों, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, जो हमेशा से चलते आ रहा है, तो इसको रखना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था आपके कॉन्स्टिट्यूशन में। राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन में कौन-कौन से आर्टिकल्स आते हैं, आर्टिकल 23 एंड 24। तो 23 बात करता है protection from trafficking and force labour. आप शुरू से देखते आ रहे होंगे, सदियों से देखते आ रहे होंगे, ह्यूमन ट्रैफिकिंग, स्लेवरी एक समय हुआ करता था, सामान की तरह आदमी को खरीदा बेचा जाता था, जाता था। तो human trafficking was the biggest problem एक तरीके से कंट्री की थी, उससे हमें निजात पाना थी। हमको कैसे रोकेंगे? अगर भैया कोई भी ट्रैफिकिंग किया है, कोई भी इंसान का ले बेचा खरीदा, ये सब सारी चीजें की, तो वो क्या होगा उसका फंडामेंटल, ऑब्वियसली भाई आप हम अब आजाद हैं, हम पूरी तरीके से, हमें पूरा फंडामेंटल राइट्स एक तरीके से हमें दे देना चाहिए, मिल गया है कि आपको इस चीज में कोई इन्वॉल्व नहीं कर सकता या आपको कोई खरीद बेच नहीं सकता। Just like buying and selling of goods, यही तो होता था ना पहले। अब वो चीज नहीं हो सकती, पूरी तरीके से आपको प्रोटेक्शन मिलेगा। अगर कोई इस तरीके से किया तो नॉन बेलेबल अंदर तक जाएगा, बहुत दूर तक। और फोर्स लेबर भी नहीं करा सकता, ये भी चीज काफी एग्जिस्ट कर रही थी in the Mughal era, in the British era. बेगार सिस्टम आप सुने होंगे, बेगार, बेगार में क्या होता था, यानी आप दिन भर काम करो, पैसे नहीं मिलेंगे, कुछ मिल गया खाने पीने ठीक है, नहीं तो भी नहीं।
ये भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी। यानी फोर्स लेबर आप किसी से जबरदस्ती भी काम भी नहीं करा सकते, बेगार सिस्टम नहीं एग्जिस्ट कर सकते। ये सब अगर आप करोगे तो अंडर आर्टिकल 23 आप ऑफेंस कर रहे हो और उसको आपको सजा मिलनी ही मिलनी है। तो इसी में राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन में आर्टिकल 24, ये क्वेश्चन दोनों पूछे जाते हैं, human trafficking and force labour under which article, ban on child labour under which article, ये सब सारी चीजें आपके पूछी जाएंगी, तो ध्यान में रखना है। अब बैन ऑन चाइल्ड लेबर, अब आप अक्सर देखते होंगे कि पहले लोग माइंस में, कंस्ट्रक्शन एरिया में, होटल में, रेस्टोरेंट्स में बच्चों से काम करवाते थे। तो क्या है, चाइल्ड लेबर है, उनकी सहमति के बिना बच्चे मजबूर हैं, चलो ठीक है करते थे सारी चीजें, तो उसको बैन किया गया था। अब कुछ रिलैक्सेशन हो गया है दो चार दस साल पहले कि आप क्या कर सकते हैं, होटल हुआ, रेस्टोरेंट हुआ, आप उसके कंसेंट के आधार पे काम करवा सकते हैं, लेकिन हैजार्डस प्लेस या आप कोई ऐसी जगह जहां पे बच्चों के लिए काफी दिक्कत हो, construction area, mining area, hazardous place, कोई एक्सप्लोजिव प्लेस है, तो वहां पे आप नहीं करा सकते, पूरी तरीके से बैन है। तो ये हो गया राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन। फिर उसके बाद आ जाता हमारा अगला article, right to freedom of religion, one of the most important fundamental rights, ठीक है ना, right to freedom of religion यानी धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, यानी आपका जो रिलीजन है, जिस रिलीजन को आप फॉलो करते हैं उसको भी आप पूरी तरीके से फॉलो करने के लिए क्या है, फ्री है, कोई भी आपको उसमें कोई इंटरफेयर नहीं कर सकता। कॉन्स्टिट्यूशन भी कहता है कि हम किस चीज को फॉलो करते हैं, सेकुलरिज्म को। हम सेकुलर हैं, हमारा कोई धर्म नहीं है, इंडिया हैज नो रिलीजन, लेकिन आपका जो रिलीजन हो आप उसको फॉलो करो और उसमें कोई प्रॉब्लम हो तो हम आपके साथ खड़े हैं। That's why this secularism is called positive secularism. दो तरीके के सेकुलरिज्म भी होती है, positive secularism, negative secularism. India किस चीज को फॉलो करती है? पॉजिटिव सेकुलरिज्म को फॉलो करती है। किस चीज को फॉलो करती है? Positive secularism. आपका वही आपसे पूछ लिया जाएगा ना, India follow which type of secularism? Positive. Positive का मतलब क्या कि हमारा कोई धर्म नहीं है, I have no religion, but आपका जो धर्म है, जो रिलीजन है, आप उसको फॉलो कीजिए। अगर उसको कोई दिक्कत पहुंचाता है, कोई दूसरे धर्म वाले आप आ जाते हैं, आप जय श्री राम कर रहे हो तो पहुंच गए, अल्लाह अकबर कर रहे हैं, अगर अल्लाह अकबर कोई कर रहा है, आप जय श्री राम करने पहुंच गए, तब हम उसको छोड़ेंगे नहीं। That is called positive secularism. और निगेटिव में क्या आएगा? हमारा सेकुलरिज्म, हम सेकुलर हैं, हमारा कोई धर्म नहीं, I have no religion, और अगर आपके रिलीजन को कोई प्रॉब्लम क्रिएट करता है तो हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है। बहुत सारी कंट्रीज ऐसी हैं। तो that this type of country under which secularism, negative secularism. ठीक, तो ये चीज आप ध्यान में रखना। तो आर्टिकल 25 में क्या कह रहा है कि freedom of practice of one's own religion, you are free. आप अपनी रिलीजन को प्रोफेस कर सकते हो, अपने हिसाब से प्रोपेगेट कर सकते हो। कॉन्साइंस ऑफ द रिलीजन, यानी आप अपने अंतःमन से, यू आर फ्री, आप ईश्वर को, भगवान को, गॉड को किस तरीके से ट्रीट कर सकते हो, इसमें भी हम नहीं इंटरफेयर करेंगे। चाहे भगवान को आप अपना पिता मान लो, चाहे भाई मान लो, चाहे पति मान लो, पत्नी मान लो। मीराबाई क्या थी? कृष्ण भगवान को क्या मानती थी? पति मानती थी। हम लोग क्या मानते हैं? भगवान मानते हैं। तो ये आपके ऊपर है किस तरीके से आप ईश्वर को अपना मानते हो, उनको लोगों के सामने प्रस्तुत करते हो। It is on your will. Okay, आगे क्या है कह रहा है आर्टिकल 26 में, 26 में, freedom to manage religious affairs. इनमें थोड़ा सा एक एक तरीके से है, ज्यादा कुछ अंतर नहीं, ध्यान में रखना है। Freedom to practice, you are free to do practice for the religion. Freedom to manage religious affairs, यानी किस तरीके से आपको कोई रिलीजियस इंस्टीट्यूशन बनाना है, मंदिर बनाना है, मस्जिद बनाना है, ये सब सारी चीजें आप अपना मैनेज करोगे, किसी भी तरीके का कोई रोक टोक नहीं है। हर चीज में बस सामने वाले के भी क्या करना है, उसको उस मतलब होता नहीं है कि आपकी भावनाओं को ठेस ना पहुंचे, आपको भी ध्यान में रखना है सामने वाले को प्रॉब्लम्स ना हो। इंडिया की यूनिटी, सोवरेनिटी, इक्वालिटी, लिबर्टी, ये सब भी ध्यान में रखना है लोगों की। अब ऐसा नहीं कि राइट टू प्रोफेशन आपको मिल गया है तो किसी मंदिर के सामने जाके आप चिकन या अंडा, मांस मछली की दुकान लगा दें। ऐसे था एक व्यक्ति, केस आया, उसको तो राइट टू फ्रीडम था, कुछ भी करो, कहीं पर भी करो, ले जाके लगा दिया ठेला अपना। अब भाई लोग उससे बोले कि ऐसा क्यों कर रहे हैं यार, मंदिर के सामने तो ना करो। कहा कि अरे राइट टू फ्रीडम है यार, क्यों ना करे, संविधान ने हमें पूरा आदेश दिया है। तो भाई केस वगैरह किया गया उसके ऊपर, उसको बुलाया गया जज के सामने, कहा कैसे कर सर राइट टू फ्रीडम है। <laughs> तो उससे कहा यार राइट टू फ्रीडम का मतलब है थोड़ी ना है कि तुम किसी के धर्म भावना या किसी के विश्वास को ठेस पहुंचाओ, कहीं और इधर उधर किसका लो। तो फिर वो माना। तो हर चीज के साथ ये चीजें इसलिए जोड़ दी गई भैया, इस चीज को ध्यान में रखना, ठीक है ना। तो यहां पर भी आप पूरा फ्री है to profess propagate your religion. Under article 27 no taxation for the promotion of religion, यानी आप कोई अलग से टैक्स नहीं दे सकते प्रमोशन के लिए। अगर आपको चंदा वगैरह इस तरीके से कोई ट्रस्ट है, कोई चीज है, पैसा वगैरह मिलता है या आप कहीं किसी के द्वारा दिए जाते हैं तो ठीक है, लेकिन आप अलग से टैक्स नहीं दे सकते। और ना गवर्नमेंट अपने टैक्स से पैसे, जैसे आपसे गवर्नमेंट टैक्स लेती है तो उस टैक्स से पैसे से आपके धर्म का प्रचार प्रसार भी नहीं कर सकती। अब मान लो जैसे कोई रिलीजियस अफेयर्स होने वाला है, कोई बहुत बड़ा संत महात्मा का समागम लगने वाला है, तो वहां पे पैसे वगैरह टैक्स के फॉर्म में लिए जा सकते हैं। क्यों? वहीं पे ही उस चीज को व्यवस्था अरेंजमेंट ऑर्गेनाइज करने के लिए, तो वो ऑफेंस के दायरे में नहीं आएगा। बाकी गवर्नमेंट जो हमसे टैक्स का पैसा लेती है वो रिलीजियस अफेयर्स में नहीं खर्चा कर सकती, ठीक है। And the article 28, freedom as to attendance at religious instruction और रिलीजियस वर्शिप इंस्टीट्यूशन, यानी कि जो गवर्नमेंट एडेड, गवर्नमेंट एडेड आपके इंस्टीट्यूशंस हैं, स्कूल्स हैं या अदर रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस हैं, वहां पर आप क्या कर सकते हो, अटेंड कर सकते हो फॉर द रिलीजियस इंस्ट्रक्शंस, ठीक। ये भी आपको आर्टिकल 28 में सारी बातें दी गई हैं। तो these are the article related to the right to freedom of religion. And the next article, cultural and educational remedies. उससे पहले आर्टिकल 29 एंड 30 में क्या बात की गई है? कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स की, फिर रेमेडीज की बात आएगी। तो कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट क्या होता है? तो इसमें मेनली दो लोगों की बात की गई है, आर्टिकल 29, आर्टिकल 30। तो आर्टिकल 29 में कहा जा रहा है to protect and preserve the minorities, to protect and preserve the minorities, यानी जो minorities sections of the society हैं उनको अपनी लैंग्वेज, अपनी स्क्रिप्ट, ये सब उनको क्या करने का अधिकार है, उनको प्रिजर्व करने का अधिकार है, उनको राइट्स है, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि these are the marginal section of the society, तो पूरा उनको अधिकार है, उनको आप क्या कर सकते हैं, आप उनको मना नहीं कर सकते, रोक टोक नहीं कर सकते, तो उनको क्या किया गया है, पूरी तरीके से प्रोटेक्शन दिया गया है। आर्टिकल 30 उन्हीं से related, right of minorities to administrator educational institution. यानी जो माइनॉरिटीज हैं उनको पूरी तरीके से ये प्रोटेक्शन या उनको राइट्स दिया गया है कि वो अपने क्षेत्र, अपने जोन में रह के इंस्टीट्यूशन को स्टैब्लिश कर सकते हैं, चाहे स्कूल हो, कॉलेज हो, मंदिर हो, मस्जिद हो, जैसे भी हो। अगर वो फील करते हैं कि हम मेन स्ट्रीम में नहीं कंफर्टेबल हैं तो आप अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस, अपने मंदिर, मस्जिद, मतलब कोई भी चीज, कोई भी इंस्टीट्यूशन आप रन कर सकते हैं, उसको एडमिनिस्ट्रेशन का भी सारा जिम्मा आप खुद संभाल सकते हैं। ठीक है बच्चों, चलिए। And the last article of the constitution, right to constitutional remedies, one of the most important article. क्यों सर? ये एक ऐसा आर्टिकल है जिसको क्या कहा गया है, this is the heart and soul of the constitution. Heart and soul of the constitution, यानी संविधान का दिल है और आत्मा दोनों है। किसने कहा बच्चों इसको? एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा, एक क्वेश्चन आता आपसे, soul of the constitution, soul of the constitution is known as, यानी संविधान की आत्मा किसको कहते हैं, सोल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन किसको कहते हैं। तो आपके सामने चार ऑप्शंस आएंगे। पहला ऑप्शन रहेगा प्रियम्बल, दूसरा रहेगा फंडामेंटल राइट्स, तीसरा रहेगा डीपीएसपी और चौथा रहेगा आपका आर्टिकल 32। ठीक है ना, तीसरा क्या रहेगा, आर्टिकल 32। तो फिर आप कहोगे सर प्रियम्बल आपने बहुत पहले बताया था, preamble is the soul of the constitution, संविधान की आत्मा तो ही प्रियम्बल ही है। तो मैं कहूंगा बिल्कुल सही जवाब दिया बच्चों आपने। फिर एक क्वेश्चन बन जाएगा बच्चों, according to B R Ambedkar which is known as the soul of the constitution. फिर आप प्रियम्बल लगा दोगे, फिर कहोगे सर आपने बताया नहीं था इसलिए बताने जा रहा हूं। अगर आपसे सिंपल पूछ दे out of which is known as the soul of the constitution, तो आप आंख बंद करके लगाओगे किसको, प्रियम्बल को। लेकिन अगर आपसे पूछ दे according to the B R Ambedkar which is known as the soul and heart of the constitution, या संविधान की आत्मा बी आर अंबेडकर के अकॉर्डिंग किसको कहते हैं, तो आप फिर प्रियम्बल को भूल जाना, किसको कहोगे, आर्टिकल 32 को। आर्टिकल 32 को कहोगे कि according to Bhimrao Ambedkar. Simple पूछे तो प्रियम्बल किसके, प्रियम्बल क्या है, soul of the constitution. B R Ambedkar ने आर्टिकल 32 को कहा था सोल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। क्यों? These are the remedies under these articles. There are so many remedies in the form of writs. In the form of writs.
ठीक है ना, रिट्स, याचिका। आप देखते नहीं अक्सर लोग सुप्रीम कोर्ट में फलाने ने याचिका दायर किया है, <laughs> तो याचिका का मतलब होता है रिट्स। ठीक, तो रिट्स क्या है? रिट्स समझ लो एक तरीके का धनुष बाण है कॉन्स्टिट्यूशन के लिए, सुप्रीम कोर्ट के लिए। आपका फंडामेंटल राइट ब्रीच होगा, किसी के द्वारा वायलेट किया जाएगा, तो आप कहां जाओगे? Supreme court. तो सुप्रीम कोर्ट जब किसी का कॉलर पकड़ के खींचेगा, चाहे इंडिविजुअल हो और चाहे डिपार्टमेंट हो, उसके ऊपर नोटिस भेजेगा, तो उसी का इस्तेमाल करके भेजेगा, उन्हीं रिट्स का। तो रिट्स एक बहुत बड़ा अस्त्र है सुप्रीम कोर्ट के लिए, इसी का यूज करके वो आपकी हेल्प करेगा। तो उसमें अलग-अलग तरीके से टोटल पांच रिट्स हैं, ठीक है ना। पांच रिट्स में आपको पहला रिट्स है कि आप, आप समझ लो, जैसे आपने मूवी देखा, कौन सी, जय भीम मूवी, तो उसमें क्या था कि देखो उसको गिरफ्तार कर लेते हैं चोरी के केस में, लेकिन उसको वहीं जेल में मार देते हैं टॉर्चर करके, लेकिन उसको वहां पे नहीं पेश करते। कहां पे? कोर्ट में। अब क्या होगा, गवाह पेश ही नहीं रहा, घर वाले सोच रहे हैं जेल में है, उसको मार के फेंक दिए। तो इसीलिए आपका एक प्रावधान हुआ कि भैया हैबियस कॉर्पस, देखो सूर्या जो उसमें हीरो, हैबियस कॉर्पस के अंतर्गत आपका केस लड़ता है। हैबियस कॉर्पस में यह बात की गई है कि भैया पहले गवाह को प्रस्तुत करो, गवाह को पेश करो in the form of physical term, physically आपको कोर्ट में ले आना है। पुलिस तो गवाह देती रहती है, गवाह ने ऐसे बोल दिया, ऐसे बोल दिया, लेकिन ये जेल में है, नहीं, उसको ले आओ, प्रेजेंस। तो इसी के अंतर्गत क्या करेगा कोर्ट, हैबियस कॉर्पस के अकॉर्डिंग केस वो करेगा, रिट नोटिस भेजेगा भैया केस के लिए, चाहे वो इंडिविजुअल हो चाहे कोई अथॉरिटी हो, पर उसे भी आपको किडनैप करके रख लिया है तो उसको भी भेजा जाएगा, पेश हो, पेश करो। तो इसी तरीके से आपके पांच रिट्स हैं, हैबियस कॉर्पस है, सेक्रेटरी है, फिर उसके बाद आपका क्या कहते हैं क्यू ओ कार, क्यू वारंटो है। तो ये सब है उसमें कि आपको ये अथॉरिटी है, आपको अगर, अ, क्या कहते हैं कोई काम नहीं हो रहा है तो उसके लिए भी कोर्ट नोटिस भेजेगा, भैया इसका काम करो। तो ये सब सारी चीजें आपकी रिट्स में है। तो वो आपके सिंगल रिट्स वगैरह किसमें क्या है नहीं पूछता, बस यही जानना है आपको कि आर्टिकल 32 is a constitutional remedy, जिसमें क्या है, रिट्स हैं, और रिट्स के ही द्वारा आपकी मदद की जाती है। तो these are the important articles of the fundamental rights. तो हमने पूरा फंडामेंटल राइट्स को कवर किया और जाना क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट है। ठीक, तो पार्ट वन, पार्ट टू, दो पार्ट में फंडामेंटल राइट कवर है। अच्छे से पढ़ना, अच्छे से इसको कवर करना। ठीक, तो मिलते हैं अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care to all of you, good luck.